Hello hackers, welcome to Offensive Hacking channel. आज का ऑब्जेक्टिव है Burp Collaborator. हम लोग इस वीडियो के अंदर Burp Collaborator को डिकोड करेंगे और हम लोग सीखेंगे कि Burp Collaborator के थ्रू हम लोग कैसे vulnerability पता लगा सकते हैं। First of all we understand कि Burp Collaborator होता क्या है और किस कंडीशन में उसे यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो जनरली होता क्या है कि जनरली अगर हम लोग एप्लीकेशन को असेसमेंट करें, example let's say SQL injection, cross scripting, तो इनके सबके एक सिम्टम्स हैं, राइट। अगर आप क्रॉस स्क्रिप्टिंग टेस्ट कर रहे हो तो वहाँ पे आप जो भी क्यूरी इंसर्ट करोगे वो रिफ्लेक्ट होगी कहीं पे भी, राइट। उसके through we can basically insert the particular payload. In some cases we not able to identify vulnerability directly, तो हमें डायरेक्टली vulnerability नहीं दिखती है, ना कोई एरर दिखता है, ना कोई इशू दिखता है, तो उस केसेस में we are using Burp Collaborator. So for example जैसे कि हॉस्ट हेडर इंजेक्शन के लिए आप Burp Collaborator use कर सकते हो, S S R F injection के लिए Burp Collaborator use कर सकते हो, सीक्वल इंजेक्शन के लिए भी आप Burp Collaborator use कर सकते हो, क्योंकि एक यूजर एजेंट की फील्ड में we can insert that Burp Collaborator payload. तो जहाँ पे आपको लगे कि यहाँ पर डायरेक्ट vulnerability विजिबल नहीं है तो आप Burp Collaborator की हेल्प लेके you can basically identify the vulnerability और then further you can exploit it. तो ये है Burp Collaborator का ओवरऑल थ्योरी। तो अगर मैं आपको एक इमेज दिखाऊं, let, let's understand okay from this particular image. तो ये आपका Burp Collaborator की एक इमेज है। uh, तो यहाँ पे लाइक सेम चीज़ जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले समझाई थी कि like Burp Collaborator is a network services that enable you to detect invisible vulnerability. मतलब जो vulnerability डायरेक्ट नहीं दिख रही है और उस, उसको आप Burp Collaborator के थ्रू पता लगा सकते हो। जैसे कि it is not triggering error message, okay, uh, cause differences in application output or cause detectable time delays. So you can see on the top area कि these are the vulnerability that don't trigger error message or these are the following points. और बात करें Out of Band interaction की, तो जब मैं बात करूँ Out of Band interaction की, it means I am talking about S M T P, H T T P और DNS। अगर आप Burp Collaborator का डॉक्यूमेंटेशन चेक करोगे तो इस तरीके का आपको interaction आपको आता है, HTTP के फॉर्म में, DNS के फॉर्म में, SMTP के फॉर्म में, right. That is called out of band interaction. तो एग्जाम्पल के तौर पे लाइक एक, एक, रेफरल हेडर एक, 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 आपका हेडर है और वहाँ पे मैंने इंसर्ट किया कोलैबोरेटर पेलोड और जैसे ही मैंने इसको इंसर्ट किया वो Out of Band कनेक्शन देगा Burp Collaborator के पैनल पे, जो कि ये है। तो लेट्स सी that okay कहाँ दिखता है और उसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं Burp Suite प्रोफेशनल को यूज़ करूँ तो let start the Burp Professional. और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप जब भी Burp Collaborator use कर रहे हो is a part of professional version and enterprise version. आप Burp Collaborator कम्युनिटी एडिशन में यूज़ नहीं कर सकते, है ना। तो उसके लिए आपको प्रोफेशनल वर्जन चाहिएगा Burp Collaborator के लिए।
तो आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पे मेरा ये Burp Collaborator, ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट फीचर है बर्प का, इनबिल्ड है, इसके साथ में आता है। और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ गेट स्टार्टेड तो यहाँ पे आप देखेंगे कॉपी टू क्लिप और यहाँ पोल नाउ, ये दो ऑप्शन आते हैं। और मैंने यहाँ पे एक ऑप्शन लिखा हुआ है like include collaboration server location, तो मुझे लोकेशन भी मुझे आ, बताना, मतलब जैसे आई इनेबल इट, मुझे चेक करनी है इंक्लूड कोलैबोरेशन सर्वर लोकेशन। तो अगर आप जब पेलोड को कॉपी करते हो तो इट लुक लाइक दिस, इस तरीके से आपको कुछ दिखेगा। तो आप इस पेलोड को यूज़ करने के लिए आप HTTP लगा सकते हो यहाँ पे। अगर आप हॉस्ट हेडर इंजेक्शन परफॉर्म कर रहे हो तो आप इस तरीके से पेलोड यूज़ कर सकते हो। आप वहाँ पे HTTP protocol use नहीं करेंगे जब आप हॉस्ट हेडर इंजेक्शन को परफॉर्म कर रहे हो, राइट। तो जैसे ही आप ये पेलोड इंसर्ट करोगे आपको सारा रिप्लाई यहाँ पे आएगा, इस जगह पे, इस जगह पे आपको एक interaction दिखेगी। तो वही हम लोग चेक करने वाले हैं थोड़ी देर में। तो उसके लिए आप क्या करो, पोर्टस्विगर की वेबसाइट पे जाके आप यहाँ पे फ्रीली रजिस्टर कर सकते हो। दिस इज़ कम्प्लीटली फ्री, इसका कोई चार्जेस नहीं है। यहाँ पे आप जाके blind S S R F with out of band detection, ये vulnerability आप सर्च कर सकते हो फिल्टर के थ्रू। तो आप ये vulnerability पे क्लिक करके you will be getting this kind of pages. तो इस पेज को मैं कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पे बर्प में जाके प्रॉक्सी के थ्रू इसको ओपन करता हूँ, राइट। तो अगर प्रॉक्सी के थ्रू ओपन करें, इसको एंटर करें, देखते हैं आ, क्या रिजल्ट है। आई थिंक ये रीडायरेक्ट हो गया to me the login page. मुझे लॉगिन पेज नहीं चाहिए, आ, मुझे ये होम पेज चाहिए। तो ये इसका होम पेज है, मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और वापस बर्प में जाके, बर्प के ब्राउज़र में जाके इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो ये मेरा पेज है, इस पर आप देखो कोई भी यूज़र डिटेल्स नहीं है, ना कोई अकाउंट डिटेल्स है। It is a static page, right. तो अगर इसको मैं वापस प्रॉक्सी के थ्रू इंटरसेप्ट करूँ तो चेक करते हैं कि इसका क्या आउटपुट आता है। तो ये अब देखो यहाँ पे ये होम पेज है और मैं इसको फॉरवर्ड कर देता हूँ और इंटरसेप्ट ऑफ कर देता हूँ। फिर हम हिस्ट्री में जाके चेक कर सकते हैं कि हिस्ट्री पे क्या इसका आउटपुट है। तो ये इसका होम पेज है, सेकेंड टाइम जो मैंने किया था। इसको मैं राइट क्लिक करके सेंड टू रिपीटर करता हूँ और अब यहाँ पे चेक करिए कि यहाँ पे कौन सा पैरामीटर वनरेबल है। इवन I don't know कि कौन सा पैरामीटर इसका वनरेबल है। तो यहाँ पे एक तो मुझे ये दिख रहा है, दूसरा यहाँ पे अगर आप देखोगे ध्यान से तो एक रेफरल हेडर दिख रहा है ये। तो आपको ये सारे पैरामीटर चेक करने पड़ेंगे। Even I have no idea कि कौन सा पैरामीटर इसमें वनरेबल है। तो क्या करते हैं अपन Collaborator पे जाके या फिर इसकी जगह पे जाके इसको आप हाईलाइट कर लो और यहाँ पे राइट क्लो राइट क्लिक करके insert collaborator payload and then जैसे मैंने बोला यहाँ पे HTTP आपको लगाना है। तो एक बार ट्राई करते हैं HTTPS के साथ में। अगर कोई आउटपुट नहीं आया तो हम लोग HTTP के साथ भेजेंगे इसको, सेंड करके देखते हैं। तो यहाँ पे कनेक्शन तो ओके आ गया है और मुझे यहाँ पे Collaborator क्लाइंट पे चेक करना पोल नाउ.
राइट। तो मेरे को यहाँ पे कोई भी interaction मुझे नहीं दिख रहा है, see there is no interaction coming there. तो आप यहाँ पे वापस चेक कर सकते हैं, जैसे ही मैंने इसको रिक्वेस्ट को वापस सेंड किया और अभी आप देखो यहाँ पे मुझे यहाँ पे interaction आते हुए दिखाई दिया। वैसे मैंने बोला था कि लाइक आपका Out of Band interaction तीन तरीके के डॉक्यूमेंटेशन में मेंशन है। सबसे पहले DNS, दूसरा HTTP और तीसरा SMTP। When you check this particular image, right, ये रहा HTTP, DNS and SMTP। तो आप यहाँ पे क्लियरली चेक कर सकते हैं कि ये interaction यहाँ पे आ रहा है। और यहाँ पे देखो सोर्स आईपी, ये आपके सोर्स आईपी एड्रेस, ये आपके payloads, this how you can basically check the things. और, uh, आप हर एक पेज पे चेक कर सकते हो, राइट। अगर आपका ये पेज पे अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आप इस पे, uh, जाके भी चेक कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे ये आपने क्लिक किया, इस पेज को आपने इंटरसेप्ट किया। एग्जाम्पल लेट से मैं आपको इंटरसेप्ट करके दिखाता हूँ वापस। ये आपका प्रॉक्सी इंटरसेप्ट, राइट, फॉरवर्ड किया आपने, ये फॉरवर्ड किया, ये आपका पेज आया। यहाँ पे आप देखो रेफरल हेडर आपको दिख रहा है, राइट, ये रहा रेफरल हेडर। तो आप यहाँ पे जाके भी चेक कर सकते हो, राइट क्लिक करके सेंड टू रिपीटर, और रिपीटर जाने के बाद में आप इसको क्लोज कर दीजिए और वापस इस जगह पे सेलेक्ट करके you can insert the collaborator payload. जैसे आप सेंड करोगे यहाँ पे, आप Collaborator पे जाके पोल नाउ पे क्लिक कर दो। अगर फिर कभी interaction, you can see that clearly the interaction is coming. It mean that कि ये एप्लीकेशन वनरेबल है। इसका पैरामीटर कौन सा वनरेबल है? रेफरल पैरामीटर इसका वनरेबल है। That's how you can identify vulnerability with the help of Burp Collaborator. I hope you enjoy this particular video. Uh, we'll see you in the next video. हम नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग हार्डवेयर हैकिंग के बारे में बात करेंगे। So stay tuned with me, uh, for the coming new episode. Thank you. Have a great day. जय हिंद।